Hello everyone, welcome to Magnet Brains mini जानकारी। This is Saloni Pandey. आज के हमारे इस लेक्चर में हम जानेंगे why is qwerty keyboard laid out that way. यानी कि हम सभी देखो मोबाइल फोन्स चलाते हैं, हम में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो बहुत ही फास्ट typing भी करते होंगे, कंप्यूटर कीबोर्ड्स भी हम यूज़ करते हैं, लैपटॉप वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और कभी कीपैड पर ध्यान गया है? ऑब्वियसली गया ही होगा। उसमें अक्सर जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं ना वो क्यू से स्टार्ट हो रहे होते हैं, like Q W E R T Y, कुछ इस तरीके से, ना कि A B C D E F G Y. अब भाई जब अल्फ़ाबेट्स हमने कुछ इस तरीके से सीखे हैं तो कीपैड में ऐसा क्यों? ये कभी आपने सोचा है, कभी आपके दिमाग में ये चीज़ आई है कि ऐसा बेसिकली होता क्यों है? और हम में से बहुत कम लोग हैं जो इसके पीछे रीज़न भी जानते हैं, बट कोई बात नहीं। आज हम जानेंगे कि ये qwerty कीबोर्ड का फॉर्मेट ऐसा क्यों होता है और A B C D E F G क्यों है, इस तरीके का जो फॉर्मेट है वो क्यों नहीं होता है। सो, देखो, जब से ये जो इवोल्यूशन हुआ है कीबोर्ड का, सो स्टार्टिंग से A B C D E F G इसी तरीके से पूरा फॉर्मेट हुआ करता था। और कभी अगर आपने देखा होगा कि पहले जो कीबोर्ड्स वगैरह यूज़ हुआ करते थे उसमें जो बटन्स होती थी ना, मतलब ये जो अल्फ़ाबेट्स वाली जो बटन्स होती थी वो बहुत ही मोटी होती थी और बहुत ही उभरी हुई होती थी। तो उसकी वजह से क्या होता था ना, फास्ट typing करने में बहुत ही दिक्कत आती थी, बहुत ईजिली जो है मतलब जल्दी जल्दी हम typing नहीं कर पाते थे। तो फिर क्या हुआ, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होना स्टार्ट हुए। अच्छा, ये जो A B C D A वाला फॉर्मेट है ना, इसको किसने इवॉल्व किया था, मतलब कौन इस फॉर्मेट को लेके आए थे? So that is Christopher Latham Sholes, वो इस फॉर्मेट को लेकर आए थे। फिर जब उन्होंने देखा कि यार इसमें जो है सर्विस उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, उतनी ज़्यादा हम फास्ट typing नहीं कर सकते, तो फिर ढेर सारे एक्सपेरिमेंट्स करना स्टार्ट किए कि क्या ऐसा कर सकते हैं जिसके थ्रू typing जो है वो फास्ट हो जाए। तो फिर बहुत सारे फॉर्मेट्स आए, अलग अलग फॉर्मेट्स आए, लेकिन जो सबसे सक्सेसफुल मॉडल था वो था ये qwerty कीबोर्ड, यानी कि जो अभी जिस तरीके का कीपैड या कीबोर्ड हम यूज करते हैं वो सबसे ज्यादा सक्सेसफुल मॉडल था। इसमें हम फास्ट typing भी कर सकते हैं और साथ ही साथ में जो है इजीली, बहुत इजी एक्सेस भी हो गया है सारी चीजों को लेके। तो फिर इसीलिए जो सबसे सक्सेसफुल मॉडल रहा वो qwerty कीबोर्ड रहा। और इसको भी कौन लेकर आए? ऑब्वियसली क्रिस्टोफर लाथम शेल्स, तो जिनकी वजह शोल्स सॉरी जिनकी वजह से आज हम qwerty कीबोर्ड को यूज करते हैं। और आप में से और इवन हम में से भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आज बहुत फास्ट typing भी करते हैं। तो अगली बार कोई आपसे इस तरीके का सवाल पूछे तो आप उसको बताइएगा कि qwerty कीबोर्ड का फॉर्मेट जो है वो क्यों है। I hope so समझ में आ गया होगा। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.